इसको आप धून रहे हैं वो आई नहीं है आप बैठी वो किसी होर के साथ है अरे भाई सब को मज़ा आगया देखें बखता है इनकी भी खो गई है नहीं नहीं वो तो वो तो बैद है यह हिंदुस्ताने साथ आज कल सोचल मीडिया का जमाना है आवेद बहुत होती है इधर घटना घटी इधर छपी इधर घटना घटी इधर चपी इधर तीवी प्यादे कभी कभी तो घटना इंसदार करती हैं कि पहले छप जाएं तो हम घटे हैं इंदुस्तान की मीडिया साथ है इंदुस्तान की मीडिया के पारे में मुझे तैए एक कहावत यादारी है एक धटना यादारी हमारे खासी के पास में एक जंगल है उस जंगल में अभी घर्मियों के दिन थे बहुत धीशर गर्मी थी जंगल करारा जा बरगत के नीचे शेयर सोया हुआ था उस बरगत के पेड़ पर दो एक बंदर एक बंदर्य बैठे थे दोस्तां के मीडिया के सम्मड में सुननर पाथ लें बंदर्य पैठे दे बंदर अपनी पहदुरी किससे सुना रहा था मैंने ये किया मैं ये कर सकता हूँ मैं वो कर सकता हूं बंदर यह बोर हो रही थी उसे नीद आ रही थी उसमें सोचा जिया इसकी बखबख कब बंध होगी उसने का वे बंदर तुँ अगर इतना ही पहादूर है तुग तुग जाके सेब की पूछेट दे बंदर निमाग का बहुत पेज होता है उसमें देखा कि शेर गहरी मीद में है फटा फट गया उसने पूछ एंट दी बंदर शेर की और जाके दूर खड़ा हो गया शेर एकदम से दहाड़ा कौन इसकी हिम्मत हो गई कि राजा के जंगल के राजा उसकी पूछ एंट ते उसने इधर उदर नजोग दोड़ा ही तो देखा एक पित पिछे शेर दोड़ते दोड़ते जंगल खतम हो गया शेहर आ गया झुटने की कहीं जगें नहीं मिली बंदर क्यों आफ़त में जान बंदर दिमाद का बहुत तेज होता देखा एक दरजी की दुकान है तेलर मास्टर सामने कर दिया पीछ ने इधर उदर देखा उसको बं बंदर अखपार के पीछे से बोला वही जिसने शेर की पूछ एट ती शेर हैरान बोला च्छप गई बोले और क्या बोले ये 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 हिंदोस्तान का मीडिया साथ आपने उधर कुछ भी कहा इदर च्छप गई तब मैं एक मतला दो शेर पलता हूं साथ हिंदोस्तान की मीडिया के संबन में सुनिएगा पांडे जी याद रखिएगा इस शेर को आपको रोज मीडिया वाले मिलते होंगे क्योंकि आप नेता है मुझे नेता उसे घर लगता है अलग बात है कि आप भी मैं मैं अर्जुन हूं आप मेरे बड़े भाई है लश्कर भी तुम्हारा है सरदार तुम्हारा है लश्कर भी तुम्हारा है सरदार तुम्हारा है और तुम जूठ को सच लिख दो अख़वार तुम्हारा है इधर बालों के समझ में नहीं आई क्या समझ में आई तो ताली बजा आया तुम्हार जूठ को सच लिख दो अख़वार तुम्हारा है और ये शेर अगर समझ में आजा तो पूरा सदन ताली बजा ना किस दोर के फर्यादी जाए तो कहा जाए एक ड्यापारी ने अभी आत्मत्या कर लिया आगरा में किस लिए की महीने में छै वार उसको जीस्टी का रिटरंड भरना था परिशान हो गया छोटा था ब्यापारी था बिचारा उसकी बहुत ज्यादा रिटरंड नूबर नहीं थी और जाके कहां मरा जहां जीस्टी आफिसर उसके ठीक सामने बरगत के पेड़ पर तंगया और मर गया इस दोर के फरियादी जाए तो कहा जाए कानून तुम्हारा है दरवार तुम्हारा है कानून तुम्हारा है दरवार तुम्हारा है तुम जूठ को सचलिक दो अखबार तुम्हारा है और ये शेयर सुनियेगा इशारे में बात कहता हूँ अगर आपको अच्छा लगे आपको इशारे की शायरी समझ में आ जाए कविता इशारे की होती प्रधीकों के माथ्यम से होती है वो चीज अगर समझ में आ जाए तो मुझे एसास कराईएगा और ये भी एसास कराईएगा कि मुझे कम पैटना है क्योंकि भी बहुत ज़्यादा मैं आपके प्राण नहीं पीएगा क्योंकि बहुत देर तक आपनों के अगर मैं बहुत शुद शाकाहरी आपनी हूँ और आपनों के प्राण नहीं पीना चाहता है ये शेर सुनिएगा कि सुरज की तपन तुम से बरदास्त नहीं होती सुरज की तपन तुम से बरदास्त नहीं होती एक मुम के पुतले सा किरदार तुम्हारा है एक मुम के पुतले सा किरदार तुम्हारा है एक मुम के पुतले सा करना है नहीं कि मुझे याद है हम लोग हमाँ घद्दू थे वहाँ पे नाम सुना होगा आप लगों वहाँ पे कवसम मिलन में थे घद्दू हम एक कभी ने बहुत लंबी रचना सुनाई इतनी लम्भी रचला सुनाई की सामने सोफे पढ़े हुए थे, उनके बिआईपी लोग बैटे हुए थे, उनमें से एक बिआईपी चलवसा बाई सा उसकभी की कवीता सुन के चलवसा उसकभी के उपर मुकतमा हो गया जससाग भोले रहे कभी मैंने इतनी लंबी कविता सुनाई कि एक डियाई भी कम हो गया अब तुझे फांसी के सजा हो रही है बोल तेरी इक्षा अंतिम क्या है तो वो कभी बोला जसाथ मैंने वो कविता आधी सुनाई थी पूरी आपको सुनाना चाहता हूँ मुझे बता दीजेगा पांडेजी मेरे बड़े भाई है भी है मैं अर्जुन हूँ और ये शेर आपकी महबतों के नाम करता हूँ आधनी सिंग्ता पैठें उंपरकाजी बहुत छुपे दबे बैठें दबे कुछले दलित से लगते हैं अब तेवे इतना दलित दलित का मायवती वाला दलित नहीं दलित का मतलब ये पत्नी से पीडित है आप इतने खुशूरत आदमी आप आँ बैठे हुए तो सुनिएगा ये इन लोगे अमरनाथ की कहां चुले के बैठें बैठें और शुकला जी कहा है बिल्कुल शुकला ही सामने बैठें अच्छा गहिए सुकला जी भी हलागी उससी श्रेणी में है और प्रकाष जी की श्रेणी में है बावी जी आणाम से बैठें बच्ची को संबालो सुलाओ तुम्हारी बच्ची इले है सुनिए गा कोई भी इसे अपना कहता हो भले लेकिन कोई भी इसे अपना कहता हो भाले लेकिन इस चांद पर तो के बल अधिकार तुम्हारा है इस चांद पर तो के बल अधिकार तुम्हारा है तुम जुठ को सचलिक दो अख़वार तुम्हारा है पांडे जी शुक्ला जी पैठे हैं तो साब मैं बता दो ब्रहमन लोग बड़े अच्छे होते हैं प्रहमनों की कृफासे ही सब चलता है मैंने तो पिछले जोनों पूछ लिया पांडे जी से यार पांडे जी बताओ इतने सारे गोत रोते हैं आप क्या पांडे जी दुबे जी शुक्ला जी तरपांठी जी फलाने जी ठिकाने जी वाइसा हमारे महले में तो एक दुबे जी है शुक्राजी हमारे महले में यहां कोई नहीं है नहीं है बहुत हाज़र जवाब है कोई भी कौशिक साथ बैठें हुए यह दक्टर प्यर्णा जी के अजबन यह भी कौशिक देखें एक गोत्र नाया कोशिक कि मुझे तो याद हों हमारे मुले में दुवेजी है बाईसाब आदणी दादा हमारे मुले में दुवेजी उर्पहुद जवाब है और कोई भी कि पड़ी टेंशन हो। आप 2017 के पात जाएए दो मिनट करिए गुक करिए बिल्कुल आप रिलेक्स हो जाएंगे प्री हो जाएंगे बिल्कुर हस्ते हुए लोटेंगे पृचने दिनों तो मुझे आज आ ला मैं एक तृपाथी जी और चत्रवेदी जी एक पौझो के उनके लोगार अपना अपना अपनी एग मां एक पिता फिल दो से पैदा इसलिए तुबे को बें टिर बेंदी से बोले चलो अपन पहला एंगा कि समझ में आए तो पिपड़ी तो बजा लेते ला रहा तालीम हो जाते जाना है कि अधर से देखा मिश्रा जी चले आ रहे हैं तुम दुबे गैसे तो कहता है एक माँ एक पिता दो से पैदा दुबे दी मैं तुम दुबे दी हूँ यह चतरवेदी हैं किसी तरह अळज्जश्च कर लें वे तुम तो मिश्रा हो खांना हो फूरो कि यह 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 बहुत सारे गोश्ची अब जो दूसरों की जलाई जो खुट की जलाई आग में दूसरे के घर को भूम कर दें वो अगनों तरवियों के बहुत आजिल जवाब आदमिये पांडेजी हमारे आइए बहुत अच्छा कविसम्मेलन चल रहा है मैं चाहरा था कि कुछ अच्छी कविता हैं सुनादू अभी त कर रहा था अगर आप सबकी इक्षा होते हैं अच्छी सी एक अच्छी सी कविता इन दिन अप variety हkay में पहारी करने की कोशिष करा था हूं तो दूसरी सभी दिने जाने की कोशितों जैसागी मेरी आदत है आपको हसाते हसाते कहीं न कहीं वहां तक ले जाना चाहता हूँ जहां तक ले जाने की कोशिस मेरी हमेशा की रहती है एक छोटी सी कवीता पढ़ना चाहता हूँ इन दिनों पूरे देश में गव हत्या को लेके गव हत्यारों को लेके और गव तसकरों के लेके बहुत सारी बाते हो रही है और बहुत सारी हथ्याएं भी हो रही है गव मांस के लेके बहुत सारी हथ्याएं हो रही है मैं आज दिन में खूम रहा था आदनी पांडेजी ने हम लोगों को गुमाने की व्युस्ता कर दी थी मगर यहाँ मैंने देखा कि यहाँ वो समस्या नहीं है जो हमारे उत्तर भारत में है आप लोग कभी उत्तर भारत में गये होंगे उत्तर प więc में खास करके और विहार में तो वहाँ सारे जानबर जो गव माता, जिस गव माता को हम फूचते हैं, जिस गव माता के लिए हम फूसरे की जान लेने को तुल जाते हैं, वो गव माता आजकल बरसाथ के दिन चल रहे हैं. मैं अभी जहांसी से कानपूर जा रहा था मैं अपनी कार से तक खुद ग्राइब करना था अदनी कौसिक साफ तो हमारे यह एक चिरगाओं पड़ता है चिरगाओं से लेके सेमरी तक 25 किलो मीटर की यातरा है उस 25 किलो मीटर की यातरा में कम से कम 30 गायों की लाशें पड़ी थी यह हिंदोस्तान है सहाफ जिस हिंदोस्तान में कोई गाय को ले जाना वाले आदमी को भी यह कहके मार दिया जाता कि यह गव तसकर है गव हत्यारा है मगर उसी गाय को जो सणक पर घूमती है जो ट्रक के नीचे आके मर जाती है उसकी लाश को कहीं दपनाने वाला नहीं मिलता है कोई दपनाने वाला नहीं मिलता वो सणकी रहती है और बद्दू फैलाती है तब यह एक कविता गव माता की तरब से गव माता की पीड़ा क्या है वो पढ़ने की एक्षा है मेरी अगर आप लोग चाहे तो बस आपकी तालिया चाहिए एक बार सुनिएगा 4-5 मिनट की कवीता है इस इंदोस्तान में गाय को संग्रक्षित करने की बात की जाती है शुकला जी गाय को गाय को हत्यानों के लिए हत्या तक कर दी जाती है बाइसार थोड़ी देश शिखर बात बाद में पर लीजेगा बहुत अच्छे लग रहे हैं आप चश्मा असमा लगाए हुए हैं पांडे जी की चश्मा लगाए हुए है पिछले दिनों से पिछले साल जब मैं आया था तो तीन तरह के कैसे बोले यार चांद भाई नजर बहुत कमज़र हो गई है मैंने का तो तीन चश्मा लगाओ गए कि बनवा इस इतनी महगाई में मैं तो बहुत मुश्किल में एक इन तरह के हिरखने पादे मैंने कैसे कैसे हैं मुले एक नज़्दीक का है इक दूर का है हमने का यह ची सी कवीता है आप लग सुनी एगा अच्छा लगे मुझे एसास कराईएगा पढदे जी गाए क्या कहती है और इस न्दुस्तान में जो गाए सणक पर घूम रही हैं स गाय क्या थी, क्या है और क्या इस्तिती आगे हो रही है कि देवों ने भी पूजा मुझको रिश्यों ने सम्मान दिया गाय कह रही है, गाय की तरफ से कविता है, पूरी सुनीगा आप लोग थोड़ी देर के लिए थोड़ा सा हसी ठाहाके को अलग रखे थोड़ा सा दिमाग कूप कंसेंट्रेट करिए, और ये सोचे कि मैं कुछ अच्छी बात कहने जा रहा है। कि देवों ने भी पूजा मुझको रिश्यों ने सम्मान दिया मैं रत्नों की खान रही हूं वेदों ने गुणगान किया देवों ने भी पूजा मुझको रिशियों ने सम्मान दिया मैं रत्नों की खान रही हूँ बेदों ने गुणगान किया दूद हमारे मास हमारे में मास हमारे में विश्रता ये साइंस बताती है साइंस ने सिद्धि किया है कि गव मास में कोई ना कोई विशयला पदार दोता है सुनिए गा और यहाँ पे साहिल साब बेटे हैं राना मेरी मेहन बेटी है एक बात कहना चाहता हूँ आगे की पंगती में दूध हमारा अमरत जैसा ये कुरान भी कहती है अगर मेरी बात सही हो तो ताली हो जाये दोस्ते मैंने इन पंग्तियों को लिखने से पहले दो महीने तक हदीस का पध्यन किया है साहिंसा बेटे हुए हैं हदीस में ये बात आई है पांडे जी जो लोग जो मुस्लिम ये कहते हैं कि गाये हमें हमारे धर्म में खाई जाती है मैं उनको ये बता देना चाहता हूँ इस मंच से कि हदीस में ये बात आई है कि गउन का मास आप उस इस्टिती में खा सकते हैं जब तीन दिन तक आपको खाने को कुछ न मिले आपकी जान पे बनाई है आपके प्राण जाने वाले है तभी आप गउमास खा सकते हैं वरना गउमास आपके लिए विश्ट के समान है उसका दूद आपके लिए अम्रत है ये बात हदीस में आई है अगर मेरी बात सही है तो आप नोगो काली बजा के सबसे दालिए इसलिए तो मेरे तम का कोई न भक्षड करता था पैमें अम्रत पीता था जो मेरा भक्षड करता था लेकिन कैसा समय आ गया देख देख शर्मिंदा हूँ खूम रही हूँ गली गली में कच्रा खा कर जिंदा हूँ ये गाय की पीड़ा है दोस्तों ये गाय की पीड़ा है ये गाय कह रही है सुनिएगा फिर से जिन लोगों के समझ में ना आया हूँ फिर से पड़ता हूँ गाय अपनी पीड़ा कह रही है कि देवों ने भी कूजा मुझ को रिशियों ने सब मान दिया मैं रतनों की खान रही हूँ वेदों ने गुंगान किया मास हमारे में विश रहता ये साइंस बताती है दूद हमारा अमरत जैसा ये पुरान भी कहती है इसलिए तो मेरे तन का कोई न भक्षण करता था पैमें अमरत पीता था जो मेरा रक्षण करता था लेकिन के साथ समय आ गया देख देख शर्मिन्दा हूँ गूम रही हूँ गली-गली में खच्रा खा कर जिन्दा हूँ गूम रही हूँ गली-गली में खच्रा खा कर जिन्दा हूँ गूम रही हूँ गली-गली में और इस हिंदुस्तान में गाय की महत क्या था, गाय के लिए किसने क्या किया, कि तिहास पढ़ना चाहता हूँ, पुरानों से बात कहने की कोशिस करता हूँ, सुनिएगा, कि विश्वमित्र के अहिंकार को कामधिन उने तोड़ा था, खांदान में एक दिलीफ राजा हुए है, जो बहुत बड़े गोसे वक्त हुए है, वो बात कहना हूँ, नरब दिलीफ की गो भक्ती को सारी दुनिया जान रही, शरंगीरिसी की गोसे बाका लोहा भी तो मान रही, मुझ में देवों का निवास है, बात सत्य है जानो तुम, मुझ में देवों का निवास है, बात सत्य है जानो तुम, मूत्र और गुबर के मेरे गुण को भी पहचानो तुम, मैं सब का हित करने वाली, नहीं किसी की निंदा हूँ, खुम रही हूँ कली-कली में, कचरा खा कर जिन्दा हूँ, मुझे दोस्तों मुझे मालूम है, बहुत से लोगों के ये बात मी हजब हुई योगी की मूत्र और गुबर, मैं आपको बता देना चाहता हूँ आप सब लोग गारों से तुड़े हुए बरसाथ के बाद जब दशेरा आता है दशेरे के ठीक पहले ये नौ दिन होते हैं इन नौ दिनों में गाय के गोबर से घरों को लीपा जाता था उसका कारण ये नहीं है कि गाय के गोबर जो है शुद्ध होता है या कुछ लीपने को नहीं मिलता है इसका कारण ये है कि गाय के गोबर में कुछ ऐसे तब को मिलते हैं विज्ञान ने सिद्ध किया है जो बंसात में आए हुए विशाणों जिवाणों को खत्म करने की शमता रखते हैं किसलिए गुवर का महत्त है तब मैं कहना चाहता हूँ सुनिये गाट कि मैं सब काहित करने वाली नहीं किसी की निंदा हूँ खूम रही हूँ गली गली में खचरा खाकर जिंदा हूँ और गाय का महत्त क्या था सुनिएगा मेरे बच्डे धर्ती को उप्याओ बनाया करते थे उन्हें जोदकर हल में भी बलराम चलाया करते थे नंद बबावा के घर में रहकर सदारवाया करती थी कानहा के संग ब्रंदावन में चरने जाया करती थी तीन लोग का सामी कानहा घुतनो घुतनो चलता था दूद हमारा ही पी करके मक्षन खाकर पलता था मुझ में ही सीता साबितरी मैं गायतरी प्रंदा हूँ घूम रही हूँ गली गली में कचरा खाकर जिन्दा हूँ और इसके तरी क्या कर दी अब यहां से पटकार लगाती है दोस्तों ये दोस्त ने महिट बताया अब फटकार लगाती है कि मा कहते हो मुझको परकरता विपुत्र का भूल गए मा कहते हो मुझको परकरता विपुत्र का भूल गए भौतिक्ता के जूले में तुम जूला कैसे जूल गए बहुत दिता के जूले में तुम जूला कैसे जूल गए जब तक दूद तुम्हें देती हूँ मुझको घर में रखते हो दूद तही मक्षन का मेरे स्वाथ चाव से चकते हो हो जाती हूँ जब मैं बूढ़ी बूला कसाई लाते हो मुझे बेचकर बेटे कितने बड़े धनी बन जाते हो तोड़ा रिष्टा मा बेटे का फकत तुम्हारा धन्धा हूँ गोम रही हूँ कली-कली में कच्रा काव पर जिन्दा हूँ और क्या कहती है सुनेवाथ और क्या कहती है मुझे को रखने भर भी अब दो जगे तुम्हारे पास नहीं कंक्रीट चंगल उग जाए वची कहीं भी घास नहीं किसलिए मैं पन्नी खा कर पेट सोयम का भरती हूँ असे बेदना सहती हूँ और बिना मौत के मरती हूँ जी करता है आशी सो से सक्की जोली भर जाओ तिल तिल मरने से अच्छा है एक छटे में मर जाओ नाम पर मेरे जगर रहे हो जो धंधे का चंदा हूँ खूम रही हूँ कली कली में हचराचा कर जिंदा हूँ जोग जाता है आप लोगों ने अच्छी कविता पिताली ही वह जाओ अभी अंतिम मंग अंतिम चार परिखें पढ़ता हूँ यह अच्छी कविता मैं आप सब के नागे दरबार में हूँ, किस कविता को मैंने जहां जहां भी पढ़ा है, उसके बाद, उसके सम्मेलन के बाद, दो चार छे दिन, दस दिन, पंदरा दिन के बाद मेरे पास फोन आते हैं लोगों के, नौजवानों के, महिलाओं के, कि भाई साथ हमने आपकी कवित सुनने के बाद गाय के लिए पानी रखना शुरू कर दिया है, हमने आपकी कविता सुनने के बाद गाय के लिए एक रोटी की ववस्ता करती है, हम अपने घर से रोटी ले जाते हैं, गाय को फिलाते हैं, हमने आपकी कविता सुनने के बाद बीमार गायों की सेवा करनी मुझे अगर दूसरा जनम देना तो अगर पशु बनाना तो वहां पैदा करना जहां भगवान तीन लोग का स्वामी काना हमको चराने जाए नंद की गायों के बीच में गाय बना जेना ताकि मैं काना के द्वारा चराई जाओं यहां से यह अंतिम पंक्तिया सुनिएगा उत्तर भारत की इस्तिती सुनिएगा गाय को जब दूद नहीं देती है तो इंजेक्शन लगाय जाता है दूद पूरा ने चोड़ लिया जाता है बच्चा मर जा यहां से कविता की पंक्तिया सुनिएगा आपके लगा लगा कर इंजेक्शन को हाल मेरा बेहाल किया अरे दूद की खातिर तुमने जीना बड़ा मुहाल किया मेरे बच्चों को भी भूको मरने पर मजबूर किया चीनी उनसे मा की ममताओं उनको मा से दूर किया नंद नंद धेनु के बीच चरे जो ऐसा नरस्कान मिला क्रिश्न कर निया के भारत में कहां मुझे सम्मान मिला और पूरी कविता की जान उन्तिम पंक्ति उसकी ynहिलाशा क्या है उसकी इक्षा क्या है आपके समझ में आ जाए है तो हाद उपर करके ताली बजाना पूरा सदन कि कृष्ण कनया के भारत में कहा मुझे सम्मान मिला सोच रही हूँ कोई कह दे 125 करोड लोगों में से कोई एक बोले के बड़ कि सोच रही हूँ कोई कह दे मैं तेरा गोविंदा हूँ यह चाहरी है के बड़ गय के लिए मारने वाले लोगों को नहीं चाहरी हूँ वो यह नहीं चाहरी ही कि उसको मारने वाले को मारे वो क्या चाहरी है कि सोच रही हूँ कोई कह दे मैं तेरा गोगिन्दा हूँ हुम रही हूँ कली कली में बच्रा का तेरे जिन्दा हूँ बच्रा का तेरे जिन्दा हूँ एक बार जोरदा तालिया बजाईए बहुत अच्छा सुनते हैं आप लोग बहुत अच्छा लग रहा है आईए अभी आप लोग ही बताएंगे कि कितनी देर और चलाना है हाला कि मैं जानता हूँ कि आपके हात भी ठक गया हूंगे ताली मजाते बजाते आपकी भाचे खिल्खिल के जो है यह दर्व करने लगा होगा मगर शुकला जी बहुत बढ़िया मुस्कान दे रहे हैं क्या बढ़िया मुस्कान दे रहे हैं शुकला जी बहुत बढ़िया आत्मी है का केने पिछले दिनों मिले थे तो बोले भाई साब मुझे बहुत जल्दी जाना है हम लोग बैठे थे एक जगे मुझे बहुत जल्दी जाना है बहुत सारा काम है मैंने का या शुकला जी बैठो थोड़ी देर हम पक्तिनों के साथ भी बैठ लिया करो इतनी जल्दी भी का है बोले भाई साथ कुछ नहीं वह अगर मैं नहीं जाऊंगा तो आपकी बहुत खाना नहीं खाएगी हम बहुत अच्छा बहुत बढ़ान करता हूँ आप सब को पढ़ान करता हूँ आए एक छोटी दिगजल पढ़के में अपना इसका भी सम्मेलन को भी यहां भी ग्राम दिया जाए पांडे जी कि और चलना है उससे पहले वह हम को क्या दे गए उसे अच्छा वह तो बहुत पु महपत में भी उतनी तो कम से कम बख्षी सोनी चाहिएगी अगले की जान न जाए तो मुझे उधर से इशारा ये है कि मैं तो मनमुहन सिंग की भूमिका में हूँ मेरी सोनिया गांदी वहां बैठी हूँ है मेरा रिमोट कंट्रोल पांडे जी के पास है इस तरह से दस साल सर्दार जी प्रुधान मंत्री बने बैठे रहे मगर रिमोट वहां से दबता था तो चलते थे उसी तरह मनमुहन सिंग मुझे मान लिजे मेरी सोनिया गांदी ने इशारा किया है तो मैं ये चाहता हूँ कि एक चार पंक्तियों से कि मेरे इन पंक्तियों से आप साथ में एक गजल के लिए और फरमाईश होई है राना को बुलाने के लिए तो मैं कहना ये चाहता हूँ कि मेरे खत का जवाब बाकी है दिल का हिसाब दिल का दिल से हिसाब बाकी है पांडे दिल से दिल का हिसाब बाकी है, तुमने पोथी हजार पहली पर जिंदेगी की केताब बाकी है। अच्छा पढ़ रहे थे, कि अब मेरी हिमत ही नहीं हो रही है, मैं क्या पढ़ू। इन्हों इतने अच्छे-च्छे मैसेज दी अपनी कवीताओं में, कि मैं मतला मेरे पास शब्द नहीं है, उनकी तारीफ वयां करने की है। जब आपने अपनी दिल की बात शेरी दिये, सुनिएगा, कि फूल एक जानिब से एक जानिब से पत्थर आएंगे, अपना अपना जर्फ लेकर लोग बाहर आएंगे, और आप मुझसे दोस्ती करने से पहले सोच लें, तो मन्ने, रुस्वाईयां, इल्जाम भी सर बहुत अच्छा है राना जी, राना जी मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा था, ये तो आपकी महपत है, आपने मुझे नवागिया, मैं बस केवल एक कहना चाहता हूँ आपसे कि ये गजल पढ़ें, और मैंने बस केवल ये कहा था कि भाईया ये ना कहा करें, क्योंकि फीक है, ये लेओत रहा हूँ तुझे मैं, बंजा मेरी फ्रेंड, तू भी सेकंड है, मैं भी सेकंड है, तुझे आपको कविदा पढ़िया तो अच्छा है, एक बार तालिया जी बहुत अच्छा पहती है, बहुत बढ़ी खायरा है, पुरे देश में बहुत सम्माद से इनको सना जात गाड़ा है, चार तंच कानी इनका मन बनाने के लिए मैं पढ़े देता हूँ, कि मैंने कहावी रिजा दिल का बिल से इसाथ बाकी है, मAGर मैं चार तंच क्याओं कि आपका मन बन जाए, जिहन बन जाए इसके लिए, तुम्हारे नैन कहते हैं, अभी कुछ बात बाकी है, त मारे प्यार की प्रियतम मधुर सोगात बाकी है भिगो दे सीच दे जो त्राप कर दे मन की धर्पी को घने उन पीत में खोंकी अभी बरसात बाकी है यह प्रीट की जो मेग है कविता रूपी जो मेग है अभी परसने बाकी है दाना तमस्तुन के लिए दोर राख बहुत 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 शुक्रिया पढ़िए इसको थोड़ाता मेचे कराई